देश व प्रदेश में भाजपा की सरकार गांव-गांव, शहर-शहर करोड़ों रुपया खर्च सिर्फ इसलिए कर रही है ताकि कोई भी महिला पुरुष खुले में शौच ना जाना पड़े, ताकि किसी भी महिला और पुरुष को खुले में शौच ना जाना पड़े, बीमारियों के प्रकोप से बचा जा सके। लेकिन फर्रुखाबाद जिले में लगभग 120 ईंट भट्टा चल रहे हैं। सभी भट्टा मालिकों को बिना जांच किए ही एडीएम कार्यालय से ईसी जारी कर दी गई है, जबकि भट्टा का लाइसेंस देने से पहले भट्टे पर पानी, रोशनी, शौचालय की व्यवस्था करना अति आवश्यक होता है। जो काम करने के लिए दूसरे राज्य से आने वाले मजदूर आते हैं, उनका लेखा जोखा सरकारी कार्यालय को देना होता है, लेकिन भट्टा मालिक 30 मजदूरों का रजिस्ट्रेशन कराकर 300 मजदूरों से अपने अपने भट्टों पर काम करा रहे हैं। दूसरी तरफ जो सरकारी मानक हैं, उनको ताक पर रखकर सभी नियमों की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। हर भट्टे पर बिहार प्रदेश से आए सैकड़ों मजदूर अपने परिवार सहित दिन भर ईंट पाथने का काम करते हैं। उन्होंने ईंटों से ही अपने लिए छोटे छोटे घर बना लिए हैं, लेकिन सभी खुले में शौच करने जाते हैं। रोशनी के लिए सीधे बिजली लाइन से कटिया डालकर बिजली का प्रयोग करते हैं। भट्टा मालिकों की तरफ से उनको जो सुविधा दी जानी चाहिए नहीं दी जा रही है, ना ही उनका स्वास्थ्य परीक्षण कराया जाता है, उनके बच्चों को स्कूल भी नहीं भेजा जाता है। पता नहीं भट्टे का लाइसेंस किस आधार पर दे दिया जाता है। दूसरे राज्यों के मजदूर छह माह के लिए ही भट्टों पर काम करते हैं, लेकिन किसी को उनके काम के अनुरूप सुविधा नहीं दी जाती है। फिर भट्टा मालिक किसके दम पर अंधा कानून चला रहे हैं? जब भट्टों पर शौचालय को लेकर जिले के आला अधिकारी से बात करनी चाहिए तो उन्होंने साफ मना कर दिया, क्योंकि 31 दिसंबर 2017 को पूरा जिला।